जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पी टू पी ट्रेडिंग के अल्टरनेटिव ऑप्शन के बारे में। बेसिकली वो लोग जिनका क्रिप्टो अकाउंट इंटरनेशनल एक्सचेंज जैसे कि बाइनेंस, ट्रस्ट वॉलेट या फिर मेटामास्क पर है, इनको क्रिप्टो में फंड को डिपॉजिट करने और विड्रॉल करने के लिए पी टू पी का यूज करना पड़ता है। बट कुछ टाइम से पी टू पी ट्रेडिंग में बढ़ते हुए scam, P to P trading में जेन्युइन बायर और सेलर को फाइंड करना और तो और पी टू पी ट्रेडिंग के कारण बहुत सारे लोगों के बैंक अकाउंट भी फ्रीज हो रहे हैं। तो इन सभी प्रॉब्लम का एक सॉल्यूशन है onramp money platform. इस प्लेटफॉर्म के थ्रू आप Binance, Trust Wallet and MetaMask जैसे प्लेटफॉर्म पर U P I and bank account के थ्रू अपने फंड को डिपॉजिट कर सकते हैं या फिर क्रिप्टो को सेल करके बहुत ही आसान तरीके से अपने फंड को विड्रॉल कर सकते हैं। फंड डिपॉजिट प्रोसेस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है जो कि आपको मेरे चैनल के वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा और आज के इस वीडियो में मैं आपको विड्रॉल का कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। तो उसके लिए चलते हैं onramp मनी के मोबाइल एप्लीकेशन पर और देख लेते हैं।
ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा, तो वहां से आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। इस एप्लीकेशन का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप चाहें तो उस लिंक के थ्रू इस एप्लीकेशन को डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको सबसे पहला काम अपनी के वाई सी करनी है, because without K Y C आप डिपॉजिट एंड विड्रॉल का प्रोसेस नहीं कर पाएंगे। तो के वाई सी करने के लिए आपको मेन्यू बार पर क्लिक कर लेना है, then profile के सेक्शन में आ जाना है, then यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालकर नीचे सेंड ओ टी पी पर क्लिक कर देना है। ओ टी पी डालते ही आपके रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा एंड नीचे में आपको कंप्लीट के वाई सी का ऑप्शन दिखने लगेगा, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही ये आपको बताएगा कि आपके पास Aadhaar number and PAN card number का होना जरूरी है के वाई सी के लिए। इसे ओके कर देना है एंड अपना Aadhaar number and PAN card number डालकर अपनी के वाई सी को कंप्लीट कर लेना है। थोड़ी देर वेट करना है एंड आपके सामने ये पेज आ जाएगा जहां पर आप अपने डिपॉजिट एंड विड्रॉल की लिमिट देख सकते हैं जो कि एक लाख रुपए पर मंथ सेट है। आप चाहें तो अपनी वीडियो के वाई सी को करके अपनी लिमिट को दस लाख रुपए पर मंथ तक कर सकते हैं। इतना सब कर लेने के बाद अब चालू होता है विड्रॉल का प्रोसेस। तो फंड को विड्रॉल करने के लिए आपको पहले अपने क्रिप्टो को सेल करना पड़ेगा। तो आपको सेल के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है, then उस क्रिप्टो को सर्च कर लेना है जिसे आप सेल करके फंड को विड्रॉल करना चाहते हैं एंड नेटवर्क को चूज कर लेना है। नेटवर्क में आपको सबसे कम फीस मैटिक ट्वेंटी, जिसे पॉलीगॉन के नाम से भी जाना जाता है, उसमें लगती है। तो हम यहाँ पर पॉलीगॉन नेटवर्क को सिलेक्ट कर लेंगे। Then आप कितनी क्वांटिटी सेल करना चाहते हैं उसे यहाँ पर डाल देना है। जैसे हम डाल देते हैं टेन यू एस डी टी। अब टेन यू एस डी टी cell करने के बदले में आपको कितना फंड इंडियन रुपीस में मिलने वाला है उसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। एंड व्यू ब्रेकअप पर क्लिक करके इस यूएसडीटी को सेल करते टाइम आपको onramp fees, T D S and payment gateway fee जो चार्ज लगता है उसे भी यहां पर देख सकते हैं। टेन यूएसडीटी सेल करने में हमें यहां पर अराउंड तेरह रुपए का चार्ज लग रहा है। ये सब चेक कर लेने के बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही ये आपसे आपके बैंक अकाउंट की डिटेल मांगेगा जिसमें आपको फंड रिसीव करना है। ऐड बैंक अकाउंट पर क्लिक करके आपको ये पूरी डिटेल फिल कर देनी है एंड अपने बैंक अकाउंट को ऐड कर लेना है। अब आपको बैंक अकाउंट को सेलेक्ट करके प्रोसीड पर क्लिक कर लेना है पेमेंट रिसीव करने के लिए। नेक्स्ट पेज पर आपको कुछ ऑप्शन मिलते हैं वॉलेट एंड बाइनेंस का। तो वॉलेट में आप मेटामास्क एंड ट्रस्ट वॉलेट के थ्रू विड्रॉल कर सकते हैं, बट मैं ये प्रोसेस आपको बाइनेंस के थ्रू बताने वाला हूं। तो हम बाइनेंस सेलेक्ट करके कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। Then आपके सामने ट्रांजैक्शन की डिटेल आ जाएगी। इसे आपको एक बार अच्छे से चेक कर लेना है एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज पर आपको एक पॉपअप आएगा कि onramp पर आपका जो रिसीव अमाउंट होगा वो टेन यूएसडीटी ही होनी चाहिए। अगर बाइनेंस से यूएसडीटी ट्रांसफर करते टाइम बाइनेंस आपसे कोई चार्ज ले रहा है तो आपको उस चार्ज को टेन यूएसडीटी के साथ ऐड करके ही आपको ट्रांसफर करना है, ताकि एग्जैक्टली टेन यूएसडीटी इनके onramp के अकाउंट में पहुंच सके। ये पूरी डिटेल पढ़कर आपको गॉट it पर क्लिक कर देना है। यहां पर आपको मैटिक ट्वेंटी मींस पॉलीगॉन का नेटवर्क एड्रेस मिल जाएगा जिसे आपको कॉपी कर लेना है। एंड नेक्स्ट स्टेप में आपको बाइनेंस के एप्लीकेशन पर आ जाना है, वॉलेट के सेक्शन में स्पॉट वॉलेट में आ जाना है और क्योंकि हम यूएसडीटी सेल करने वाले हैं तो यूएसडीटी को ट्रांसफर करने के लिए यूएसडीटी पर क्लिक कर लेना है। Then हमें नीचे में विड्रॉल का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ सेंड वाया क्रिप्टो नेटवर्क पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद जो एड्रेस हमने onramp मनी से कॉपी किया है उसे हमें यहाँ पर पेस्ट कर देना है एंड then network में हमें पॉलीगॉन मींस मैटिक ट्वेंटी को सिलेक्ट कर लेना है, because यही नेटवर्क हमने onramp मनी पर सेलेक्ट किया हुआ है। और इस नेटवर्क के थ्रू ट्रांसफर के लिए आपको कितनी फीस लगेगी और कितना टाइम लगेगा उसे भी आप यहां पर देख सकते हैं। इसे सेलेक्ट करके हमें यहां पर अमाउंट डाल देना है, बट यहां पर आपको ओनली टेन यूएसडीटी नहीं डालनी है। यहां पर आपको जो नेटवर्क फीस लग रही है उसे भी ऐड करके आपको डालना है ताकि onramp मनी को एग्जैक्ट टेन यूएसडीटी रिसीव हो सके। इसे डालने के बाद आपको विड्रॉल पर क्लिक कर देना है एंड डिटेल्स चेक करके कंफर्म पर क्लिक कर देना है। आपके ईमेल पर एक वेरिफिकेशन कोड भेजा जाएगा, आपको उसे यहां पर डालकर सबमिट कर देना है। यहां पर आप देख सकते हैं कि हमारे टेन यूएसडीटी विड्रॉल का प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। कभी कभी इसमें थोड़ा टाइम लग सकता है, बट आपको उसके लिए वेट करना है। नेक्स्ट प्रोसेस में इस ट्रांजैक्शन पर क्लिक कर लेना है एंड इस ट्रांसफर की ट्रांजैक्शन आईडी यहां से कॉपी कर लेनी है। कॉपी करने के बाद आपको अपने onramp मनी के एप्लीकेशन पर आ जाना है। Then आपको I have send ten U S D T check box को टिक करके I have send पर क्लिक कर देना है। Then आपको इस पेज पर हमने जो ट्रांजैक्शन आईडी बाइनेंस से कॉपी किया हुआ है उसे यहां पर पेस्ट करके नीचे क्लेम पर क्लिक कर देना है। क्लेम पर क्लिक करते ही यहां थोड़ा सा टाइम लगेगा कंफर्मेशन के लिए, तो आपको जस्ट वेट करना है। जैसे ही पेमेंट आपके बैंक अकाउंट में भेज दिया जाएगा आपको कुछ ऐसा मैसेज आ जाएगा, अमाउंट सेंड सक्सेसफुली। बावजूद इसके अगर आपको कहीं पर भी कोई भी प्रॉब्लम आती है तो इनके पास प्रॉपर सपोर्ट टीम है जो आपकी हेल्प करेगी। आपको जस्ट इशू से रिलेटेड टिकट रेस कर देना है। तो ये था पूरा process without P to P trading आप कैसे क्रिप्टो को सेल करके अपने फंड को डायरेक्टली अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉ कर सकते हो। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो से रिलेटेड कोई भी इशू हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं वहां पर रिप्लाई कर दूंगा। फिलहाल वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। जय हिंद, जय भारत।